सब्सक्राइब कीजिए मेरे चनल को और प्रस कीजिए बैग बोटन को ताकि आप में यह आने बली वीडियो देख सकें हैलो फ्रेंड्स मैं अभी जीत आज की वीडियो में मैं आपको मिंड के प्लांट को तीन तरह से ग्रो करके दिखाने वाला हूँ और साथ ही साथ यह रिजर्ट भी दिखाऊंगा कि किस प्रोसेस से हमारा जो मिंड का प्लांट है वो काफी अच्छे से और जल्दी से ग्रो करता है तो वीडियो को हम तक जरूर से देखिएगा तो समर में आपको मिंड के जो कटिंग है वो आसानी से मिल जाती है आपको किसी भी सबजी वाले कहां से आपको यह मिंड का कटिंग मिल जाएगी मिंड के प्लांट को अगर आपने एक बार अपने घर में लगा लिया तो यह आपके पास हमेशा रहेगा चाड़ा गर्मी बर्साज चाहे कोई भी मौसम हो यह आप के आहां ग्रो करता रहेगा बस विंटर के मौसम में इनकी ग्रोध थोड़ी सी रुख जाती है तो चलिए अब हम इनको लगाने का आपको प्रोसेस बता देते हैं मिंट की कटिंग लिए वह काफी जढ़ा हेल्दी है और फ्रेश है आपको इसी तरशे मिंट की कटिंग लेके मीयँ है आपको cutting को तयार करके दिखा रहे हैं तो आपको कुछ नीचे की जो leaves हैं उनको हटा देना इस तरह से बाकी उपर की leaves को आपको छोड़ के रखना इसी तरह से आप देख सकते हैं जैसे 4-5 इंच का अगर ये cutting है तो उसमें से लगबग आपको आधे से जादा नीचे की leaves को हटा देना आपको और आपको उपर की जितनी भी leaves हैं लगबग 5-6 leaves आपको उपर की छोड़नी है और इस तरह से हम cutting को तयार करेंगे इसी तरह हम बाकी cutting को भी तयार कर लेते हैं हमने water में grow करने के लिए cuttings को कर लिया है तो आप देख सकते हैं हमने जितनी भी branches लिया है उनकी नीचे की leaves को हटा लिया है और अब हम मेंड की cutting है उसको एक बराबर लेवल पर काट लेंगे तो देख सकते हैं आपको इस तरह से काट लेना है हमने वाटर में ग्रो करने के लिए अब हम इन cuttings को च्छाओं में रख देंगे और इनके वाटर को परड़े हम चेंज करते रहेंगे जिससे इनकी ग्रोथ अच्छी होती रहेंगी अब हम मिंट्स की कुछ और cuttings लेंगे और उनको हम स्वाइल और सैंड में ग्रो करने के लिए तयार करेंगे तो सबसे पहले तो आपको कुछ cutting लेनी है और उनकी सारी पत्यों को आपको काट के हटा देना इस तरह से और आपको उपर का भी portion पूरी तरह से हटा देना है तो इस तरह से आपको पूरी cutting तयार करने होगी आप देख सकते हैं नोड वाला portion आपको बचा के रखना है अब देख सकते हैं इसी तरह से आपको cutting को तयार करना है तो और भी cutting को हम तयार कर लेते हैं सैंड और स्वैल में ग्रो करने के लिए हमने सारी cutting को तयार कर लिया है और अब हम इनके लिए disposal glass लेंगे तो ये देख सकते हैं मैंने जो डिस्पोजल glass लिया है इसमें मैंने नीचे की और bottom की और आप देख सकते हैं कुछ holes की हुए हैं ताकि इन में से पानी अच्छे से drain हो जाए और हमारी cutting है वो खराब नहों तो अब हम कुछ cutting को ले लेते हैं और इनको हम सैंड में ग्रो करते हैं तो हमने सेंड को भर लिया है और अब हम जितनी भी cutting है उनको उनकी सही position पे ले आते हैं बीज-बीज में आपको कर लेना इन सारी cuttings को तो यह हमारा दूसरा प्रोसेस कम्प्लीट हो चुका है और अब हम कुछ बची हुई cuttings को लेंगे और उनको soil में ग्रो करेंगे क्लास में हमें मिट्टी को भर लेना है मिट्टी में हमने 30% गुबर की खाद और 70% soil वाला potting मिक्स लिया है और अब हम मिंट की cuttings को इस तरह से क्लास में रख देंगे नीचे मिट्टी भरने के बाद आपको इस तरह से cutting को रख देना है और फिर इनके चार और अब हम मिट्टी को फिलप कर देंगे हमने मिंट की cutting को मिट्टी में भी लगा लिया आप देख सकते हैं और हमारा सैंड और मिट्टी दोनों में अच्छे से ये cutting लग चुकी है और इनको अब हम इसमें पानी डाल देंगे हमने मिट्टी में और सैंड में cutting को लगा लिया है तो अब देख सकते हैं हमने तीनों प्रोसेस से cutting को लगा लिया है ये हमारा वाटर में लगी हुई cutting है जिनको हमने cutting से ग्रोग करने के लिए लगा है और ये हमारा मिट्टी से लगी ब्रक्ष एंड से कटिंग को ग्रोड़ करने के लिए के लिए लगाया है इन सारी तरह की कटिंग को STEPHANारा हम चाओं में रखेंगे कम associated günstig pracण सब्सक्राइबोट को अगर इनको सब्सक्राइबोट grateful के रखी में जहां पे छाओं हो जहां पे डारेक्ट सनलाइट ना आती हो तो ऐसी जगह पे रखने से आपकी जो कटिंग है वो अच्छे से ग्रो करेगी तो जो भी हमने कटिंग को सेंड और मिट्टी में लगाया है तो उनको हमको इस तरह पनी से कवर कर देना है ताकि इनके अंदर मैंने जैसे आपको सेंड वाले को रखके दिखाया आपको वाटर वाले को ढखने की जड़ूत नहीं है हमारे सारी कटिंग को लगाया आज 8 दिन हो चुके है और अब हम देखेंगे कि इन में क्या-क्या प्रोग्रेस हुआ है किती ये ग्रो हुई है तो सबसे पहले हम इनक कटिंग है सक्सेस होती दिखाई दे रही हो सब की ग्रोथ बहुत अच्छी चल लही है जैसा कि आप देख सकते हैं वाटर में जो कटिंग लगाई थी उसकी भी ग्रोथ काफी हो चुकी है जितनी भी एरिया आपको हलका ग्रीन आपको उपर का दिखाई दे रहा है वो ग्र ब्रांच ग्रो होते हुए दिखाई दे तो आप इनको हलके सनलाइट वाले एरिया में रख सकते हैं जहां पर थोड़ी सी सनलाइट आती हो ज्यादा इनको सनलाइट ना मिले तो उस एरिया में रखने से इनकी जो ब्रांचेस है वो और ज्यादा हैवी होगी तो इस तरह से आप रख सकते हैं तो चलिए मैं water वाली आपको इनकी ब्रांच की जो cutting अमने लगाई थी उनको हम देखते हैं इनमें roots का development कैसा हुआ है कैसे इनकी roots grow हुई है की नहीं तो ये देख सकते हैं आपको बाहर से इनकी roots दिखाई दे रही हैं तो ये देखिए 8 दिन में इनकी काफी इच्छे water में roots grow होना सुरू हो जाते हैं आपको ध्यान रखना है कि जिसपी pot या glass में आप इनको water में grow कर रहा है तो उन में आपको water की कमी नहीं होने देनी है क्योंकि water की कमी होगी तो इनकी जो new leaves और roots grow हो रही हैं वो grow नहीं होगी अब आपको मैं मिट्टी में लगाए हुए कटिंग्स को पास से दिखाना चाहता हूँ तो यह देख सकते हैं आप इनको मैं पास से दिखाओं तो इनकी आपको बहुत अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही होगी यह देख सकते हैं इसमें न्यू ब्रांचे बहुत अच्छी से ग्रोव हो रही है और अगर आप साइट से इनको देखेंगे तो आपको बहुत सारी रूट्स भी ग्रोव होती हुए हलकी दिखाई देंगी लेकिन रूट्स अभी बहुत जादा छोटी है और बहुत अच्छी से यह प्लांट ग तो अब मैं आपको सेंड में लगाई हुए कटिंग को पास से दिखाता हुआ हूँ यह देख सकते हैं सेंड में लगा हुए हमारी कटिंग बहुत अच्छी से ग्रोव हो रही है और इन में भी और अच्छी न्यू ब्रांचार्स ग्रोरो Parliamentा है और काफी healthy branches हैं ये देखिए एक branch है जो टूट चुकी है बाकी हमारी branches बहुत अच्छे से ग्रो होती जा रही है और देख सकते हैं इसमें भी roots बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है आप देखें तो आपको छोटी सी roots उपर भी दिखाई दे रही है और अगर आप side से और आपको branches grow होती ही दिखाई दे रही है हमने जिस pot में तीनों मीडियम में अलग-अलग तरीके से cutting को लगा रखा है तो इन्हें आपको regular पानी देते रहना है क्योंकि pot में किसी भी तरह से dryness नहीं होना चाहिए dryness होने से आपका cutting है वो dry होना सुरू हो जाएगी तो इस ब इनमें growth अच्छे से हो सके जो energy है वो पीली पत्यों पे ना जाकर हमारे plant पे लगती रहे और हमारे plant healthy बने रहे हैं अब हम इन cuttings को किसी भी चीज से ढखेंगे नहीं अब इनकी growth सुरू हो गई है तो अब हम इनको छाओं वाली जगा पे रखेंगे बस और फिर कुछ दिन बात फिर से हम देखते हैं क्या इन में progress हुआ अब देख सकते हैं हमारे जो सारी ही medium है जिसमें हमने इनको लगाया cutting को सारी ही अच्छे से grow कर रहे हैं इसका मतलब है कि हमारे मिंट की cutting है वो किसी भी medium में grow हो सकती है अगर आप water में grow करते हैं तब भी grow हो जाएगी काफी जल्दी और मिट्टी में भी काफी अच्छे से grow होगी और अगर आप सेंड में इनको grow करें तब भी बहुत अच्छे से grow करेगी तो अब मैं इनके सारे medium में से आपको दिखाता हूं कि किसमें सबसे जादा अच्छी rooting होई है और कितने अच्छे से यह जल्दी से grow हुआ है तो यह हमारा पहला जो water में लगा हुआ हुआ हमा गलग जगहों पे इनके plant को लगा सकते हैं तो यह हमको बहुत सारे plant मिल गया है और इस तरह से आप अपने किसी भी pot में बहुत सारे plant को लगा के बहुत सारी mint के पौदे तयार कर सकते हैं और बहुत जादा आपको mint मिल जाएगा तो आप mint के plant को water में बहुत आसानी से grow कर सक और बहुत सारी इसमें रूटिंग होई है इसमें किसी भी तरह का आपको फर्टिलाइजर देने की जड़ुत नहीं पड़ी तो अब हम देखने वाले हैं यह जो हमारा मिट्टी में लगाया हुआ यानि स्वैल में हमने कटिंग को लगाई थी उनका प्रिजर्ट देख सकते ह इनमें भी प्लांट की जो स्टेम मैंने लगाई थी काफी सारी कटिंग उन सारी कटिंग से आप देख सकते हैं चोटे चोटी ब्रांच और नई नई ब्रांच जो हो चुकी है और आप देखेंगे तो इनमें बहुत सारी रूट्स आपको अंदर की और यहां पर दिखाई यहां दे तो हम भी इनको बहुत आसानी से ब्रोकर कर सकते है तो मैंने इसके लिए नीचे की और ड्रीनिक सिस्टम के लिए कूछ हैं तो यह देख सकते हैं से ताकि इसारी ब्रान प्लांट एक घ्रों करें जो हम 교 केविए बढ़िए यो अच्छे से ड्यार करती है तो चुंकि इनमें थोड़ी थोड़ी में है बच और इनका। I am I am the plant garden question स्वाइल बढ़ड़ी में नहीं भग अपार हो जाते धिए तो हमें। सांट शाम से उविभल हैं। तो अप गुआ यद अप जैसे अगर इन प्रांट की कटिंग को आप लगा रहे हैं तो रेगुलरली आपको वाटर देते रहना है इनमें नमी बना के रखना है आपको ताकि इनकी ग्रोथ अच्छी होती रहे हैं आपको इनमें ऊपर से किसी भी तरह का फर्टिलाइजर नहीं देना है क्योंकि अगर आप इन कटिंग को फर्टिलाइजर देंगे तो ये धीरे-धीरे जो कटिंग जितनी भी है वो सूपना सुरू कर जाएगी तो हमने जो आपको बताया है मिट्टी के लिए अगर आप फर्टिलाइजर का यूज कर रहे हैं तो 30% गूबर की खाद और 70% स्वैल वाली पॉट पतली पतली है और बहुत जादा हार्डी नहीं दिख रही है तो इसका यही रीजन है क्योंकि मैंने इसको पूरे टाइम इनको सेड में रखके ग्रो किया है अगर इनकी थोड़ी सी भी ग्रोथ आपको दिखाई देने लगे तो आप इनको हलकी सी दूप वाली जगा पर र दिखाई देंगी तो मैं इनके रूट्स का रिजर्ट आपको दिखा देता हूं तो सबसे पहले मैं इस गलास को काट के हटा दूँगा आराम आपको इन कटिंग्स को उपर से हटाके घसीट के नहीं निकाल लाए नहीं तो इनकी रूट्स देमेज हो सकती है तो इस तरह हमको हटा लेना है आप देख सकते हैं यह जो cutting हमने लगाई थी उनकी roots नीचे तक आपको दिखाई देरी होगी तो आप इस तरह से अगर देखेंगे तो आपके जो cutting है उनकी roots बहुत अच्छी है तो हम इस तरह से तोड़-तोड़ के इनको नह सब्साइब काफी ह piş सकते हैं तो इस तार से आप इनको धो कर करके निकाल लेंगे और हम इनको अदर पॉर्ट में भी शिफ्ट कर सकतें इस तरह सकते हैं सेंड में इनकी रूटिंग काफी उच्छी हुई आप इनको हम धोल लेते हैं काफी healthy भी stems हैं आप देख सकते हैं तो मिट्टी के मुकाबले यहां पे बहुत ज़्यादा अच्छी rooting दिखाई दिए और plant भी काफी healthy हैं आप देख सकते हैं तो इन दोनों में अगर comparison करें तो आप देख सकते हैं दोनों में सबसे ज़्यादा सेंड वाली जो cutting हैं उनकी growth काफी अच्छी हुई है अब मैं आपको एक साथ तीनों का result दिखाना चाहता हूँ तो यह देख सकते हैं आप यह water में अमने grow किया था और उसका result मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि इसकी rooting बहुत ज़्यादा अच्छी हुई है और जो हमारा plant है वो भी काफी ज़्यादा बड़ा हुआ अच्छे से आप देख सकते हैं जितना भी light green portion है वो जब मैंने water में रखा था उसके बाद grow होने वाला portion है और ये वाला आप देख सकते हैं ये हमने मिट्टी में grow किया था तो इसकी roots उतनी ज़्यादा grow नहीं हो पाई है जितना ज़्यादा water में grow हुई है इसकी आप देख सकते हैं और आप ये देख सकते हैं सेंड में भी काफी अच्छा result मिला है इसकी roots काफी healthy roots हैं बड़ी-बड़ी और मोटी roots है तो ये आप देख सकते हैं कुछ मैंने मिंट्स के cutting को डारेक्ट सनलाइट में grow किया था आट दिन के बाद और उसकी rooting काफी ज़्यादा अच्छी हुई है से grow कर सकते हैं water का result सबसे अच्छा मिला है तो चलिए अब हम अपने plant को report कर लेते हैं report करने के लिए 30% गोबर की खा 70% soil वाले potting mix में आपको इनको report कर लेना है report करने के बाद आपको इनको लगबग 5-6 दिन चाओं में रखना होगा फिर इनको direct sunlight में रख देना है तो ये थ हुआ है